Ghar ke Samne Konsi दस चीज़ें नहीं होनी चाहिए? मुख्य द्वार या घर के सामने कोई सीधा मार्ग नहीं होना चाहिए, इससे गृह स्वामी का नाश हो जाता है। मुख्य द्वार या घर के सामने कोई गड्ढा या कीचड़ नहीं होना चाहिए, यह शोक कारक है। मुख्य द्वार या घर के सामने कोई नाला नहीं होना चाहिए, यह धननाशक होता है। मुख्य द्वार या घर के सामने यदि कोई कुआँ है तो मिर्गी का रोग होगा। मुख्य द्वार या घर के सामने स्तंभ है तो स्त्री को रोग लगा ही रहेगा। मुख्य द्वार या घर के सामने यदि मंदिर है तो परेशानी और संकटों से घिरे रहेंगे। मुख्य द्वार या घर के सामने सीढ़ी नहीं बनवाना चाहिए या नहीं होना चाहिए। द्वार के ऊपर द्वार होना भी नुकसानदायक है, इससे धन धान्य का नाश होता है। घर के ऊपर पड़ रही छाया से छाया वेध होता है। हालांकि यह देखना होता है कि घर के ऊपर किसकी छाया पड़ रही है और किस दिशा से और किस पहर में छाया होती है, उसी से लाभ या नुकसान का पता चलता है। मुख्य द्वार या घर के एकदम सामने कोई वृक्ष नहीं होना चाहिए, यह सभी कार्यों में बाधा उत्पन्न करता है। इससे बाल दोष भी होता है। कौन सा वृक्ष घर की किस दिशा में होना चाहिए, यह उल्लेख मिलता है। दोस्तों, उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।